दोस्तों, आज का किस्सा बाल पर है। बाल जो एक इंसान के लिए, उसकी पर्सनालिटी के लिए बहुत बड़ी चमक लेकर रहता है। बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में ऐसे बहुत से अभिनेता हैं जिन्होंने अपने बालों को ट्रांसप्लांट करवाया है और नकली बाल लगाकर आज घूमते हुए दिखाई देते हैं। बहुत से ऐसे अभिनेता हैं जो 80 या 90 के दशक में अपने बालों के जरिए काफी ज्यादा सुर्खियों में रहे हैं, लेकिन आज उनके बाल सिर्फ विग के मुकाबले टिके पड़े हैं, सिर्फ ट्रांसप्लांट के मुकाबले टिके पड़े हैं। आज हम आपको उन्हीं में से कुछ ऐसे टॉप अभिनेताओं के बारे में बताते हैं जिन्होंने अपने बालों को लगाया तो है लेकिन उनके बाल असली नहीं है, नकली हैं। जी हाँ, सलमान खान को आप सब लोग जानते हैं। सलमान खान को कौन नहीं जानता, उनके बाल को लेकर कौन नहीं जानता। उनके झड़ते बाल उनके करियर के लिए बहुत बड़ी रुकावट बन चुकी थी। अगर आपने सलमान खान की फिल्में देखी हो तो ध्यान से देखिएगा, उनके बगल आपको बाल झड़ते हुए दिखाई पड़ेंगे। और आज के समय में अगर सलमान खान को आप देखेंगे तब उनके बाल पूरी तरह से आए हुए हैं। अगर सुल्तान फिल्म देखी जाए सलमान खान की तो उसमें आपको उनके बालों का सच मालूम पड़ जाएगा। और आज की जो और भी फिल्में हैं जिनमें उनके बाल दिखाई पड़ते हैं, उन फिल्मों को देखेंगे तब भी आपको मालूम पड़ जाएगा कि सलमान खान के बाल असली हैं या फिर नकली हैं। जी हाँ, सलमान खान के बाल बिल्कुल नकली हैं। उन्होंने अपने बालों को ट्रांसप्लांट करवाया क्योंकि उनके करियर पर बालों का सबसे बड़ा असर पड़ रहा था। अमिताभ बच्चन बॉलीवुड के बिग बी कहे जाते हैं अमिताभ बच्चन, और बहुत बड़े सुपरस्टार वो आज के समय में बने हैं। बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन को भी बालों से बहुत परेशानी हुई थी। दरअसल आप सबको बता दें कि जब फिल्म बड़े मियाँ छोटे मियाँ आ रही थी, उस समय जब वो फिल्म में आए थे उसके पहले उन्होंने लंबा ब्रेक लिया था, लेकिन लंबा ब्रेक लेने के बहुत से कारण थे। उनमें से एक कारण यह भी था कि उनके झड़ते बाल उनके करियर के लिए भी परेशानियों का कारण बने थे। हालांकि अमिताभ बच्चन अपने एक्टिंग से ही आज जाने जाते हैं और बहुत से अभिनेता हैं जो अपने बालों को ट्रांसप्लांट कराकर फिल्मों में सक्रिय रहते हैं, लेकिन असलियत जो होती है वो भी जानना बहुत जरूरी है। अमिताभ बच्चन ने भी बड़े मियाँ छोटे मियाँ फिल्म के बाद अपने बालों को ट्रांसप्लांट करवाया और विग लगाकर रहते हैं। अगर उनकी भी कुछ अनोखी फिल्मों को, कुछ पुरानी यादों को, कुछ उस तरह की फिल्मों को देखा जाए जहां पर उनके बालों को ज्यादातर दिखाया नहीं गया है, तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि उनके बाल कितने झड़े हुए हैं। गोविंदा बॉलीवुड डांसर कहे जाते हैं गोविंदा, और गोविंदा ने एक दशक में पूरे बॉलीवुड पर अपना तहलका मचा के रखा था और सभी को पीछे कर दिया था। डांस से, एक्टिंग से, कॉमेडी से वो सबको दिलों पर राज करते थे। लेकिन उनकी भी लाइफ में प्रॉब्लम बनी तो सिर्फ और सिर्फ बाल। हालांकि गोविंदा को लेकर उनका वेट भी प्रॉब्लम बना था, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो बनी थी एक हीरो के लिए, एक एक्टर के लिए, उसका बाल। तो गोविंदा के बालों में भी ऐसी ही प्रॉब्लम आई थी और उनके बाल भी झड़ना चालू हो गए थे, जिसके बाद उन्होंने भी अपने बालों को ट्रांसप्लांट करवा लिया था। संजय दत्त, संजय दत्त को अगर आपने देखा होगा तो mithunchakraborty से कम नहीं थे भाई साहब। जब उन्होंने 80 के दशक में कदम रखा था, हालांकि 80 के दशक में mithunchakraborty का दबदबा चल चुका था, लेकिन उस समय mithunchakraborty अपने हेयर स्टाइल के लिए बहुत जाने जाते थे। लेकिन आपको ये भी बताऊंगा आगे कि क्या mithunchakraborty ने भी नकली बाल लगवाए हैं, इसके बारे में संजय दत्त के बाद। संजय दत्त बॉलीवुड के बहुत बड़े सुपरस्टार कहे जाते हैं और आज के समय में उन्हें फिल्में मिलती हैं तो खासकर विलन के रोल में। अगर उनको ध्यान से अगर आप देखेंगे, जैसे कि अग्निपथ मूवी में या फिर केजीएफ में या फिर कई ऐसे लुक में जब वो दिखाई पड़े हैं तो उनके सिर पर बाल रियल जो है वो उड़े हुए हैं। हालांकि संजय दत्त हमेशा के लिए विग लगा के नहीं चलते, लेकिन हाँ, शूटिंग और फिल्म के दौरान जब उन्हें जिस तरह के कैरेक्टर मिलते हैं उस हिसाब से वह विग लगाते हैं और अपने बालों को फिर से दिखा देते हैं। अब बात आती है बॉलीवुड के डिस्को डांसर Mithunchakraborty की। अगर Mithun चक्रवर्ती की बात की जाए तो Mithun चक्रवर्ती Bollywood के एकमात्र ऐसे अभिनेता हैं जिन्होंने अपने बालों से कोई समझौता नहीं किया है। उन्होंने अपने बालों को हमेशा से केयर करके रखा है। जब से उन्होंने फिल्म मृगया से काम करना स्टार्ट किया था तब से लेकर आज तक उनके हेयर स्टाइल के लोग बहुत दीवाने हैं और आज भी Mithun चक्रवर्ती अपने बालों को इतना प्यार करते हैं कि लोग उनके हेयर स्टाइल को बहुत पसंद करते हैं और Mithun चक्रवर्ती की पर्सनालिटी पर उनका हेयर स्टाइल जमता भी है। लेकिन Bollywood के ये कुछ अभिनेता हैं जिन्होंने अपने बालों पर ट्रांसप्लांट करवाया है, अपने सिर पर नकली बाल लगवाकर घूमते हैं, लेकिन Mithun चक्रवर्ती के रियल बाल हैं।